Hello students, welcome to PVR study. बच्चों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपको तीनों भुजाएं दी गई हैं तो आप त्रिभुज की रचना कैसे करेंगे। देखिए पिछला पार्ट अगर आपने देखा होगा तो आपको इसमें कुछ एग्जाम्पल मिले थे कि जब तीनों भुजाएं दी गई हैं तो त्रिभुज को कैसे खींचते हैं। हाँ, एक बात और सुन लीजिए, ये त्रिभुज की रचना जो हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा 7 में, यहाँ पर ध्यान दो तो भैया इसमें ना जितना आप सर्वांगसमता और समरूपता में पढ़े थे, एक एस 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 सर्वांगसमता नियम होता है, एक ए एस ए होता है, एक एस ए एस होता है, ये सब आप पढ़े हो ना। तो जितनी स्थिति में आपने सर्वांगसमता नियम पढ़ा है ना, उतनी स्थिति में हमको त्रिभुज भी बनाना होगा। एक मिनट ज़रा ध्यान से सुन लेना, अगर नहीं सुनना तो वीडियो को स्किप करके पॉइंट पे आ जाओ या फिर सुन लो। देखो इसमें तीन भुजाएं दी गई हैं, हमें त्रिभुज बनाना है। इसी तरह से आपको अगले जो स्टेप में मिलेगा उसमें आपको दो भुजाएं और एक कोण दिया गया होगा, तब त्रिभुज बनाना होगा। फिर आगे बढ़ोगे तो दो कोण और एक भुजा दी गई होगी, तब भी तुमको त्रिभुज बनाना होगा, ठीक है। तो ये अलग अलग कंडीशन होंगी। चलिए देखते हैं, पहले हम इसमें के कुछ और भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। देखिए प्रश्न आपके सामने आ चुका है, कह रहा कि त्रिभुज की रचना कीजिए यदि पी क्यू सात छः सेंटीमीटर दिया गया है, क्यू आर आपको पाँच सेंटीमीटर दिया गया है और पी आर आपको सात सेंटीमीटर दिया गया है। एक बात ध्यान देना, ये वाइट बोर्ड पे पढ़ाना संभव नहीं है, इस क्लास को आपको प्रकार और पेंसिल से ही दिखाना पड़ेगा, तभी ये हो पाएगा, नहीं तो आप इसको कर नहीं पाओगे। तो हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि सबसे पहले आप इसका कच्चा फिगर बना लोगे। जैसे मान लो पी क्यू छः दिया है और ये क्यू आर दिया है और ये दिया है, जो भी दिया है इसमें से आप कोई भी एक भुजा खींच लो। तो चलो मान लो हमने मान लिया कि ये सात सेंटीमीटर वाला मैंने खींच लिया, जिसका नाम क्या था, पी आर था, ठीक है। और एक भुजा ये थी पाँच सेंटीमीटर, इसको मैंने ऐसे मिला दिया और ये ये हो गया, ठीक है। ये मैंने एक कच्चा फिगर बना लिया, इसको आप लोग ऐसे बना लेना और उसके बाद तब हम पॉइंट पे चलते हैं, ठीक है। ये पी आर हो गया और ये क्यू हो गया, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। क्यू आर देखो ये गड़बड़ हो रहा है आ, नाम के अकॉर्डिंग, यहाँ पर क्यू लिखो, यहाँ पर आर लिखो, ठीक है। तो पी आर कितना हो रहा है, सात हो रहा है। आ, ये सब अलग हो जा रहा है यार, यहाँ पे आर लिख लो, ठीक है, ओके। देखो पेंसिल ना होने का ही नुकसान है, हो गया, चलो छोड़ो जाने दो। ये पी क्यू हो गया छः हो गया, पी आर सात हो गया और ये क्यू आर जो है ये पाँच हो गया, ये दिया गया है। अब तुम ध्यान देना यहाँ पर कैसे इसको बनाएंगे। ये तो रफ फिगर था, इसका कोई मतलब नहीं, इसको हम कहीं बगल बनाते हैं किनारे, ये तो इसमें नहीं दिखाना जाता है, मेन कॉपी में नहीं दिखाया जाता है इसको मेन पेज में, ठीक है। चलिए अब देखो ध्यान दो, हमने सबसे पहले पी आर खींचा था सात वाला, तो हम इसमें क्या करेंगे, पहले पटरी लेकर के इसमें सात सेंटीमीटर नाप लेंगे। हमारा रियल फिगर अब बनने वाला है, वो तो ऐसे फर्जी बनाया था मैंने केवल समझने के लिए, ठीक है। ये देखो वो रफ फिगर था, ये सात सेंटीमीटर मैंने खींच लिया। कितना खींचा मैंने, ये सात सेंटीमीटर। उसके बाद क्या करते हैं, ये भुजा छः सेंटीमीटर है ना, अब मेन काम यहीं से शुरू होता है। हमें पटरी लेना है, जहाँ पर छः लिखा वहाँ पर इसका नोक दबा के रख देना है और उसके बाद ये जीरो पर ले आना है, ये जीरो पे, ठीक है। ये नोक, इसका पेन का नोक जीरो पे आ जाना चाहिए, आप लोग पेंसिल लगा के बनाना, पेन नहीं, ठीक है। यहाँ पे रख करके छः सेंटीमीटर का क्या करोगे, एक चाप लगाओगे, ओके। ये मैंने लगा दिया। उधर का भुजा पाँच है इसलिए थोड़ा देखो इधर जगह थोड़ा कम पड़ेगी, इसलिए यहाँ तक थोड़ा लंबा लगा देना, आप पेंसिल से लगाना, बाद में मिटा देना।
इधर की भुजा अगर पाँच सेंटीमीटर है तो अब आप क्या करोगे, पाँच सेंटीमीटर नापोगे। ये चूँकि छः थी इसलिए ज़्यादा है, आप इसे थोड़ा क्या करोगे, कम कर लोगे। आ, ये देखो मैंने कम कर लिया, अब ये छः सेंटीमीटर का से पाँच हो गया। अब पाँच हो गया ना, अब तुम इसको इस पे से लगाओगे, ये लगा दिया। अब देखो तो कहीं एक दूसरे को काट नहीं रहे हैं, एक इधर जा रहा है एक उधर जा रहा है, तो इसे हमें फिर से छः नापना पड़ेगा। ये लो फिर से इसे छः नापना पड़ेगा बराबर करके, और ये थोड़ा यहाँ बढ़ाना पड़ेगा जिससे एक दूसरे को काटें। ये ये देखो यहाँ आके कटाना, समझ में आ रहा है, यहाँ कटाना। अब जहाँ कट रहा है इसको मिला देंगे। ये देखो हमारा ये त्रिभुज बन गया, इस तरह से बन के तैयार हो गया। आप इसको दोनों को मिला दोगे एक में, ये देखो ये एक मिल गया ना, इसको भी मिला देंगे। तो इस तरह से आपका ये कंप्लीट हो गया। इस तरह से आप कोई भी त्रिभुज बना सकते हैं जिनकी तीनों भुजाएँ दी गई हैं। हम आगे बात करेंगे अगले वीडियो में कि जब तीनों भुजाएँ ना दी गई हों बल्कि कुछ कोण दिया गया हो उसमें से और कुछ भुजाएँ दी गई हों तब कैसे बनाएँगे, ये भी हम आपको सिखाएँगे। इसमें एक एक सेंटीमीटर का अंतर है। अगर आप देखो सबसे छोटी ये भुजा है, फिर ये है, फिर ये सबसे बड़ी है, लेकिन अंतर बहुत छोटा है इसलिए बहुत कम बड़ी अंतर जनाई पड़ रहा है। देखो अंतर इतने का है, जहाँ पे इसमें एक लिखा है और दो लिखा है, थोड़ा सा अंतर है ना। त्रिभुज तो हमने बना दिया, यहाँ पर एक चीज़ की जांच नहीं किया, वो पहले कर लेना चाहिए था आपको। फिलहाल ये सही था इसलिए मैंने कुछ नहीं किया। आ, देखो इसमें पी क्यू छः दिया गया है और ये क्यू आर पाँच दिया गया ना, छः पाँच जोड़ेंगे तो ग्यारह होगा ना, ग्यारह मतलब इलेवन होगा, और तीसरी भुजा सात है, यानी ग्यारह जो है क्या है, सात से बड़ा है ना, बड़ा है ना, इसका मतलब त्रिभुज बन सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर ये छः पाँच ग्यारह हो रहा था और ये आ, सात की जगह पे ये भी अगर ग्यारह होता या बारह होता तो त्रिभुज बनाना संभव नहीं था। क्यों? क्योंकि दोनों भुजाओं का जो जोड़ है वो हमेशा तीसरी भुजा से, सिंगल भुजा से क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, ना तो कम होना चाहिए ना बराबर होना चाहिए, हमेशा ज़्यादा होना चाहिए। जैसे यहाँ पे देख लो, अगर तीन भुजाएँ दी गई हैं, ए बी दो सेंटीमीटर दी गई है, बी सी पाँच सेंटीमीटर दी गई है और ए सी सात सेंटीमीटर दी गई है, तो ये त्रिभुज बनाना संभव नहीं है, ये त्रिभुज गलत है, त्रिभुज ऐसा बन ही नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि भाई जब दो भुजाओं का योग तीसरी के बराबर हो जाएगा या उसके आ, मतलब छोटा रहेगा तो क्या होंगी, बराबर हो जाएगा तो संरेख बन जाएगा, ये कोई त्रिभुज बनेगा ही नहीं, सीधा सीधा हो जाएगा। ठीक है, अब ज्योमेट्री पढ़ोगे तो पता चलेगा। देखिए एक सवाल और भी आपके सामने आ गया, इसमें क्या कह रहा है कि यदि ए बी चार सेंटीमीटर है और आपको इसमें बी सी दिया गया है बच्चा पाँच सेंटीमीटर और ए सी छः सेंटीमीटर, तो कह रहा है त्रिभुज की रचना कीजिए। इसमें भी सीधी सी बात है, हमें जो जो भुजाएँ दी गई हैं उसमें से कोई एक हम काल्पनिक फिगर बना लेंगे। जैसे मान लो मैंने ये बना लिया, सबसे पहले ये छः सेंटीमीटर मैंने नीचे वाला बना लिया, आ, इसका नाम क्या है, नामकरण हम बाद में मान लो कर देंगे, चलो कर दिया मान लो, चलो ए सी, ठीक है। अब कह रहा है ए बी चार सेंटीमीटर है, तो यहाँ पे कहीं एक ए बी बना लो बच्चा, और उसके बाद क्या कह रहा है, इतना ही नहीं, अभी इसके आगे और भी कह रहा है, आ, एक जो दूसरी भुजा है वो कितना है, पाँच सेंटीमीटर, इनको मिला दो, ठीक है, जाने दो। अब ये भी बन रहा है ना, हाँ बी सी क्या है, पाँच है, कह रहा है ये पाँच है, ये चार है, ये यहाँ चार है, ठीक है, हो गया। ये मैंने काल्पनिक फिगर बना दिया, ए बी चार, बी सी ये पाँच हो गया, और ये दूसरी भुजा है लास्ट वाली क्या है, ए सी छः। अब चलो सही सही फिगर बनाते हैं, ये तो मैंने रफ वाला बना दिया।
सबसे पहले हम छः सेंटीमीटर वाली नीचे भुजा खींच लेंगे। आ, इसको पटरी लेकर के ऐसे कोई भी खींच सकता है, सिक्स सेंटीमीटर, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आ, ये लो, ठीक है, मैंने खींच दिया। इसमें किसी को कोई लफड़ा, कोई दिक्कत नहीं ना? हम्म, चलो ये हो गया। अब क्या कह रहा है, ये तो मैंने खींच लिया, कहाँ गया भाई ये छः सेंटीमीटर, ठीक है। ए बी चार सेंटीमीटर था ना, तो हम क्या करेंगे, प्रकार ये जो पटरी होता है ना, इसमें स्केल में ये से चार सेंटीमीटर नापेंगे इसको, ये जीरो से लेकर के फोर तक, एक नोक ये जीरो पर रहना चाहिए और एक ये फोर पे, ये देखो हो गया ना जीरो पे, हाँ दिख रहा है ना आपको, जीरो पे टच कर रहा है ना, बहुत कम समझ में आ रहा होगा लेकिन देखो कर रहा है जीरो पे। हाँ अरे भाई तुम ऐसे ही समझ लो कि पेन पेन का जो नोक है यहाँ पे टच होना चाहिए, यहाँ पे जीरो पे, ये जीरो के पास जो बड़ी लाइन है ना उस पर टच होना चाहिए। हाँ और जो आ, इसका प्रकार का नोक है ये फोर पे, अगर हम फोर का नाप रहे हैं तो इस पर फोर पे, तो ये हो गया, मैंने इसको नाप लिया। अब यहाँ पे रख के क्या करेंगे, यहाँ पे चाप लगाएंगे, ये ऐसी जगह पे चाप लगाना ये कि जिससे ये इधर से जब हम नापें तो बराबर आ जाए। ये बी सी कितना है, पाँच ना, तो अब हम पाँच का नापेंगे, पहले हमने चार का नापा था, अब इसको एक बढ़ाएंगे, ये देखो एक मैंने बढ़ा लिया, अब पाँच का हो गया। अब यहाँ से रख के क्या करेंगे, पाँच का लगाएंगे, ये हो गया। जहाँ पर कट रहा है इसको दोनों तरफ मिला देंगे, ये बन गया आपका त्रिभुज। तो इस तरह से अगर किसी भी त्रिभुज की तीनों भुजाएं दी गई हैं तो आप बड़े ही सरलता से त्रिभुज की रचना कर सकते हो, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना। लेकिन अगर भैया ये BASIC_MATH आपको नहीं आती तो कंपटीशन में आप कुछ भी नहीं कर सकते हो, ये बहुत बड़ी चुनौती है। इसलिए हमारी बातों को बुरा नहीं मानते हुए आप BASIC_MATH अच्छे से सीख लीजिए, जिससे कि आप कोई भी कंपटीशन एग्जाम को फाइट कर सकें। हाँ, ये बन गया आपका त्रिभुज। जो भी छात्र इस तरह के वीडियो को पूरा कंप्लीट और जल्दी से जल्दी पूरी मैथ सीखना चाहते हैं, इस व्हाट्सअप नंबर पर वो ज्वाइन प्रीमियम लिख करके मैसेज करें, लेकिन ध्यान दें यहाँ पर उनको फ़ीस पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। इस समय आपके लिए एक विशेष ऑफर चल रहा है जिसमें कक्षा दस तक का मैथ सिर्फ फाइव फोर्टी नाइन में मिल रहा है, पूरे एक साल के लिए, बारह महीने के लिए, ठीक है। लेकिन ये कब तक के लिए मान्य है आपको पता है? अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब या फेसबुक पर फ्री में देख पा रहे हैं तो ये आपका चौदह फरवरी तक मान्य है, वैलेंटाइन डे के दिन तक मान्य है, उसके बाद ये मान्य नहीं होगा। और फिर आपका जो वन ईयर के लिए है ये सिक्स नाइन नाइन होता है, किसके लिए? कक्षा दस तक के लिए सिक्स नाइन नाइन होता है। बल्कि इसके पहले जो मिल रहा था ये क्लासेस सिर्फ तीन महीने के लिए मिल रही थी, ओनली तीन मंथ के लिए। अब इस समय वन ईयर के लिए कर दिया गया है। तो आप लोग चाहें तो इसको कर सकते हैं। बाकी फ्री क्लास देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ भी नहीं करना आपको, बिल्कुल फ्री देखें। यूट्यूब पे हमारे वीडियो बहुत सारे ऐसे आते रहते हैं, बीच बीच में आपको फ्री मिलेंगे। लेकिन इसमें क्या अंतर है, इसमें आपको पूरा कंप्लीट मैथ एक साथ दे दिया जाएगा, मतलब प्रीमियम क्लास में एक साथ, चाहे आप पाँच घंटा पढ़ो, चाहे आठ घंटा पढ़ो, चाहे बारह घंटा पढ़ो, चाहे जितना पढ़ो, चाहे जब पढ़ो। लेकिन इसमें क्या है, इसमें लिमिट है, क्योंकि इसमें हर एक वीडियो जो आते हैं वो टाइम टाइम से आते हैं और छोटे छोटे वीडियो आते हैं। तो ये चीज़ है, चाहे आप छोटे-छोटे देखो और फ्री देखो, और हर दिन आपको हमारी कोशिश होगी एक वीडियो मिल जाएगा फ्री वाला देखो, और चाहे तो आप इकट्ठा ले लो, चार घंटे पाँच घंटे पढ़ो, जो आपका मन करे वो करो, ठीक है। फ्री पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करो, और अगर पेड वाला करना है तो इस पर संपर्क करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।